चलिए आज बनाते हैं हरे चनी की ऐसी मज़िदर सब्जी जिसे आप एक बार बना लोगे तो बार बार बनाना चाहोगे और खाना भी चाहोगे क्योंकि एतनी टेस्टी बनती है इसे मैंने थोड़ा डिफरन तरीकी से बनाया है मतलब कि इसके अंदर मैंने एक सिक्रेट मसाला यूज किया है जिससे यह सब्जी का टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है तो पूरा विडियो जरूर देखिएगा तो यहाँ पर मैंने चने दे लिये हैं यह हरे वाले चने हैं जिस तरह के काले चने आते हैं वैसे ही चने हैं लेकिन ये हरे चने हैं तो इसे मैंने राद बर भिगो लिया था ओवरनाइट और मैंने इसे धोके भिगो या है तो मैंने अभी इसे वाश नहीं किया है क्योंकि पहले से मैंने इसे धोके भिगो दिया था और अब इसके अंद लेते हैं चावल क्योंकि यह जो सब्जी हम बनाने वाले हैं वो हम ग्रेवी वाली बनाएंगे तो ग्रेवी वाली सब्जी के साथ हमें चावल पहुती पसंद है आप इसे रोटी या फिर नान पराठा के भी साथ सर्व कर सकते हो लेकिन मुझे और मेरे बच्चों को चावल क उन्हें अच्छे से धो लिया है और अब चावल को भी हम पकने के लिए रख देंगे दो कब चावल लिये थे तो दो ग्लास पानी डाला है यहां पर कुकर में भी सीती आना स्टार्ट हो चुकी है तो जब तक चने और चावल पक रहे हैं तब तक हम बाकी की त्यारे कर ले तो इसे पकने में थोड़ा सा जाधा डाइम लगता है और अगर अच्छे से नहीं पकेगा पेस्ट तो थोड़ा सा कच्छा बन जाता है तो उसका टेस्ट भी अच्छा नहीं लगता है तो यहां पर मैंने इसे बारी चॉप करके लिया है टमाटर और प्यास दोनों को मैंन चावल में पानी है की नहीं तो यह देखिए चावल भी हमारे एकदम रेडी है तो गैस की फ्लेम को आफ कर लेते हैं चले अब हमें चाहिए खलवर्टा क्योंकि इसके अंदर हम बनाएंगे लसुन की चटनी तो यहां पर मैंने 6-7 कली लसुन की ले ली है और इसके अंदर थ चटनी एकदम रेडी है फटा फट से बन जाती है चले अब ले लेते हैं एक कडाई और कडाई में डाल देंगे दो चमच बर के तेल यह सबजी हम ग्रेवी बना रहे हैं तो इसमें तेल की जरूद हमें जादा नहीं पड़ेगी तो हम थोड़ा सा ही तेल लेंगे तो यहा बनाई थी वह उसके अंदर डाल देंगे और इसे एक से दो मिनिट हम पका लेंगे एकदम लो फ्लेम चलेल के और अब इसके अंदर डाल देंगे प्याज और प्याज को राड पाद देंगे टामाटर और अब खालेंगी थोड़े से मसाल तो यहां पर रह एक लेकिन नमक और मिर्च की जो कॉंटेरी है वो थोड़ी सी कम लेंगे क्योंकि चटनी लसुम की चटनी जो हमने बनाई थी उसके अंदर भी हमने नमक और लाल मिर्च पाउडर लिया था तो थोड़ा से संभाल के हम डालेंगे चली अब यह जो खलवट्टा है उसके अंदर ब इसे हम रखतेंगे एकदम लो फ्लेम पे पकने के लिए तब तक हम कीचन की थोड़ी सी साफ सफाई कर लेते हैं क्योंकि मेरा जो प्लेटफॉर्म है वो थोड़ा सा मदब के वाइट है तो उसे मुझे क्लीन करना पड़ता है पहुत सारे वीवर्स पूछते हैं कि आपका प्लेटफॉर्म इतना साफ कैसे रहता है तो मैं बीच बीच में इस साफ करते रहती हूं क्योंकि वाइट है तो उसकी थोड़ी सी केर हमें करनी पड़ती है चलिए यहापे ग्रेवी को भी एक बर चेक कर लेते हैं अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और फिर से एकदम लो फ्ल रिंग करने अदर रह गया है यहाँ पर पनिकल लिया है तो आपको चलने की जद्रोत नहीं पड़ेगी चलिए अब यहाँ चर से पांचे स और कर दिया है यह वो सिक्रेट मसाला है जिससे हमारी जो सब्जी है वो बहुत ही टेस्टी बनेगी इसके अंदर बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा तो अगर आपके पास ही मसाला है तो आप ज़रूर डाली अगर नहीं है तो आप एक से डेट चम्मच बेसन का भी यहां पर सकते हो लेकिन यह जो मसाला है उससे बहुत ही पढ़िया फ्लेवर आता है तो ज़रूर डालेगा मसाला डालके मैंने थोड़ा सा पानी डाला है अच्छे से मिक्स कर दिया है और ढग कर सब्जी को मैंने 5-10 मिंट एक दम लो फ्लेम पर फिर से पका लिया है सब्जी हमारी अर्मोस्त रेडी है तो लास्ट में डाल देंगे मलाई के मतलब के दूद की ऊपर जो मलाई आती है वो ले लेंगे तो मैंने यहां पर एक से डेट चमच दूद की मलाई ले ली है आप यहां पर फ्रेश क्रिम का भी यूज़ कर सकते हो और यहां पर मैंने आदा चमच ची चिनी डाली है अगर आप मिठा नहीं खाते हो तो चिनी को अवाइड भी कर सकते हो तो यह लिजे हरे चनी की सबजी एकदम रेड़ी है टेस्स में बहुत ही बढ़ा लगती है आप इस तरह एक बर जरूर ट्राइ करिएगा तो आपको आज की रेसिपी कैसे लगी प्लीज मु